तो हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूज़ देने वाला हूं, तो कृपया इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहना। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर देना। तो सबसे पहली जो न्यूज़ आ रही है वो आ रही है लोका की तरफ से। तो लोका ने अपने Instagram पे एक स्टोरी डाली हुई थी जिसपे कि उन्होंने लिखा हुआ था, congratulation to the Indian hockey team, next time लड़की जैसा खेलता है बोलने के पहले सोच लेना किसी को भी, because women are killing it. तो अगली जो न्यूज़ है वो आ रही है विजय वर्मा की तरफ से। तो इनका हाल ही में एक रोलिंग स्टोन इंडिया पर इंटरव्यू आया हुआ है जिसमें कि उन्होंने बताया हुआ है कि जब वो 22 साल के थे तब से एमिनेम को सुन रहे हैं और एमिनेम से वो काफी ज्यादा इंस्पायर्ड हैं। तो अगली जो न्यूज़ है वो आ रही है यंग स्टनर की तरफ से। तो यंग स्टनर का जो सॉन्ग है लगा रहे, वो यहाँ पर आप देख सकते हो सूरज पंचोली ने शेयर किया हुआ है अपने Instagram स्टोरी पे और दोनों को मेंशन भी किया हुआ है। तो इस पर आपकी क्या राय है नीचे comment में जरूर बताना। अगली जो न्यूज़ है वो आ रही है बादशाह की तरफ से। तो आपको पता ही होगा कि अभी जो वायरल बॉय चल रहा है, मतलब कि बचपन का प्यार भूल नहीं जाना रे, वो मतलब कि काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है और बादशाह ने उनको मिलने भी बुलाया हुआ था। यही नहीं, बादशाह ने अपने Instagram पे उसके साथ में एक फोटो शेयर किया हुआ है, आप देख सकते हो, जिसपे कि लिखा हुआ है बचपन का प्यार कमिंग सून। तो यहाँ पर ये जो सॉन्ग है ये शायद से रेडी हो चुका है और ये हमको जल्दी देखने के लिए मिलने वाला है। तो इस सॉन्ग के लिए आप कितने एक्साइटेड हो नीचे comment में जरूर बताना। साथ ही जो सोनाक्षी सिन्हा है उन्होंने अपने Instagram पे एक स्टोरी शेयर की हुई थी जिसमें कि उन्होंने लिखा हुआ था कितनी बकवास करते थे ना हम सेट पे। साथ ही अगली जो न्यूज़ है वो आ रही है Raftaar की तरफ से। तो मैंने आपको सुबह की वीडियो में बताया हुआ था कि कलमकार ने अपने Instagram पर एक स्टेटमेंट जारी किया हुआ है उनकी मैनेजमेंट की तरफ से। तो यहाँ पर जो प्रसन्न करके हैं उन्होंने एक और ट्वीट किया हुआ है जिसमें कि उन्होंने लिखा हुआ है I just saw Kalamkar recent press release which is smartly crafted and beautifully designed to clear the drift of you will have the proofs and the real story soon. साथ ही उन्होंने इसको स्टोरी में शेयर करते हुए लिखा हुआ था you all will have the proofs of how the management are beautifully playing with words. तो इस पर आपकी क्या राय है नीचे comment में जरूर बताना। अगली जो न्यूज़ है वो आ रही है Emiway की तरफ से। तो आज जो सलीना का Instagram अकाउंट है वो यहाँ पर आप देख सकते हो blue tick लग चुका है उस पर, और इसी को शेयर करते हुए Emiway ने लिखा हुआ था Selena congratulation, she proves you don't need to put money to get verify on your set. तो इस वीडियो में इतना ही, अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।